कश्मीर को आतंकवाद मुक्त बनाने के लिए सुरक्षा बलों के मुहीम अब रंग दिखाने लगी है पिछले 24 घंटों के दौरान सुरक्षा बलों को दूसरी बड़ी काम्यावी मिली है जमु कश्मीर के अवंती पूरा में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुटभेड में सुरक्षा बलों ने तीन आतंकियों को मार गिरा है बता जा रहा है कि मारे गए आतंकवादियों का तालुक आतंकी संगठन जैशे मुहम्मद से है एंकाउंटर में धेर किये गए तीनों आतंकियों में से एक किशिनाख त्राल निवासी रईज एहमद डार के तौट पर की गई है हलाकि इस एंकाउंटर में सेना का एक जवान और पुलिस के स्पी ओ शावाज एहमद भी शहीद हो गए है बता जा रहा है कि हाँ सुरक्षा बलों को आतंकियों के छिपे होने का इंपुट मिला जसके बाद सुवे से सर्च ओपरेशन चलाया गया सर्च ओपरेशन के दौरान आतंकियों ने फारिंग शुरू कर दी सुरक्षावलों ने भी जवावी फारिंग की जिसमें तीन आतंकी धेर हो गए इसे पहले सोमवार को भी पुलवामा के वाची गाउं में आतंकियों और सुरक्षावलों के बीच मुटभेड हुई जसमें जैशे मुहम्मद के तीन आतंकी मार गिराए गए मारे गए आतंकियों में पीडीपी के पूर्व इधाय कैजाज एहमद मीर के घर से हत्यार चुराने वाला पूर्व, स्पियो, आदिल शेक और जहागीर मलिक भी शामिल था एस अभियान को सेना, सीर पियफ और जमु कश्मीर पुलिस ने मिल कर अन्जाम दिया बिर रपोर्ट जीनी दिया दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल ने मंगलवार को नई दिल्ली सीट से नमांकंद दाखल किया केजरिवाल रोड शो के साथ परचा दाखल करने पहुँचे इस दौरान उनके माता पिजा, पत्नी और बेटी भी मौझूद थी इससे पहले केजरिवाल सुमबार को भी रोड शो के साथ परचा दाखल करने पहुँचे थे लेकिन लेट हो जाने के कारण वो नामांकन दाखिल नहीं कर पाए थी दिली के जामनगर हाउस में मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल के परचा दाखिल करने के दौरान हंगामा भी हो गया केजरिवाल जब करीब एक घंटे की देरी से नामांकन के लिए पहुँचे तो निर्दलिये उमीदवारों ने उन्हें सीधे एंट्री देने का विरोध किया केजरिवाल नई दिल्ली सीट से दो बार जीत दर्ज कर चुके हैं 2013 में उन्होंने पूर मुखे मंतरी शीला दिक्षित को शिकस्त दी थी इसके बाद 2015 में भी वो इसी सीट से दो बारा जीते थे इस बार केजरिवाल को टककर देने के लिए बीजेपी और कॉंग्रिस ने नए चेहरों को मैदान में उतारा है दिल्ली विधान सबा सीट से केजरिवाल के खिलाफ बीजेपी ने सुनील यादव को टिकर दो आ है जबकि कॉंग्रिस ने रोमेश सभरवाल को केजरिवाल के मकाबले के लिए रण में उतारा है इस प्रकार से इसके पहले सुनील यादो पुरवां चल से आते हैं यादो परिवार से है इसी क्षेत्र में रहने वाले है और युवा मुर्चा के जुजारू अध्यक्ष है बीजेपी भले ही युवा नेता को केजरिवाल के खिलाफ मैदान में उतार कर लड़ाई लड़ने का दम भर रही है लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं कि कॉंग्रेस और बीजेपी ने एक तरह से नई दिल्ली सीट पर केजरिवाल को वॉक ओवर दे दिया है भिरो रपोर्ट जीमी प्लाइब